ग्रामीण इलाकों में लीलाव हुए रेत घाटों पर भारी पैमाने पर रेत की बड़े ट्रकों द्वारा ढुलाई पालोरा, पीपला, सिंगोरी इन ग्रामीण रास्तों से की जाती है, जिससे यहाँ के रास्ते पूरी तरह उखड़ चुके हैं। रास्ते की मिट्टी, मुरम और पत्थर पूरी तरह रास्ते पर बिखरने से यहाँ के ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले लोगों को आने जाने में भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है।
पासी के पीपला घाट से रेत की धुलाई बड़े ट्रकों द्वारा की जाने से यहाँ का रास्ता पूरी तरह नेस्तनाबूद हो चुका है। यहाँ इसी वजह से आने जाने वालों को बड़ी मुसीबतों का सामना करना पड़ रहा है। हाल ही में यहाँ का रास्ता करोड़ों रुपए खर्च कर बनाया गया था, पर जैसी रेती घाट का लीलाव होते ही वहाँ से रोजाना भारी संख्या में बड़े ट्रकों से रेती की धुलाई की जाने से यहाँ का रास्ता पूरी तरह उखड़ चुका है, जिससे यहाँ आने जाने वाले किसान, स्कूली बच्चे, नागरिकों को खस्ताहाल हुए रास्ते से आना जाना पड़ रहा है। बार बार शिकायत करने के बावजूद इस और अधिकारी ध्यान नहीं देने से इस रास्ते पर जानलेवा घटना होने की संभावना स्थानिकों द्वारा जताई जा रही है। यहाँ से गुजरने वाले वाहनों की रोकथाम के लिए किसी प्रकार का प्रयास प्रशासन के आला अधिकारियों की ओर से नहीं करने से बचा कुचा रास्ता भी पूरी तरह उखड़ चुका है। अनेकों जगह बड़े बड़े गड्ढे पड़े हुए हैं, जिससे यहाँ पर बड़े हादसे की संभावना जताई जा रही है। वहीं इसी रास्ते से स्कूली बच्चों की बसें गुजरती हैं, पर रास्ते में बड़े बड़े गड्ढे होने से और गिट्टी फैलने से कभी भी स्कूली बस को दुर्घटना होकर जानलेवा घटना की संभावना जताई जा रही है। बार बार शिकायत करने के बावजूद यहां के बड़े वाहनों की रोकथाम के लिए किसी प्रकार का प्रयास प्रशासन द्वारा नहीं करने से लोगों में खासी नाराजगी प्रशासन के खिलाफ दिखाई दे रही है। यहां के युवा और प्रहार संगठन की ओर से हाल ही में इस बारे में तहसीलदार प्रशांत सांगड़े को एक निवेदन देकर यहां से गुजरने वाले बड़े ट्रकों को रोकथाम के लिए मांग यहाँ के ग्रामीणों द्वारा की गई। वहीं साथ में इस मार्ग से बड़ी वाहनों की रोकथाम प्रयास नहीं किया गया तो यहाँ के ग्रामीणों द्वारा आंदोलन करने की बात कही गई है। पिछले साल इस रास्ते पर क्षमता से ज्यादा ट्रकों में रेत भरकर धुलाई की गई थी, जिससे यहाँ के रास्ते पूरी तरह उखड़ गए थे। इस बारे में मंत्री महोदय को शिकायत की गई थी। मंत्री महोदय का दौरा इस क्षेत्र में आयोजित किया गया था। अधिकारियों ने मंत्रियों का दौरा देखते ही यहाँ के रास्ते की मरम्मत जैसे तैसे की। वहीं मंत्री महोदय ने यहाँ के हालात को देखते हुए इस रास्ते को तुरंत बनाने का आश्वासन ग्रामीणों को दिया था, पर आज तक यहाँ पर किसी प्रकार का निर्माण कार्य नहीं किया गया, जिससे लोगों में मंत्री महोदय के खिलाफ भारी रोष दिखाई दे रहा है। इस रास्ते से स्कूली बच्चों का आना जाना रोजाना होता है, पर आज तक यहाँ पर किसी प्रकार का निर्माण कार्य नहीं किया गया, जिससे लोगों में मंत्री महोदय के खिलाफ भारी रोष दिखाई दे रहा है। इस रास्ते से स्कूली बच्चों का आना जाना रोजाना होता है, पर रास्ते पर अनेकों जगह गड्ढे पड़े हैं। सड़क पूरी तरह उखड़ी हुई है। मुरम फैला होने से यहां से आने जाने वालों के लिए जानलेवा साबित होने की संभावना ग्रामीणों द्वारा जताई जा रही है। फिर भी आने वाले दिनों में यहां पर प्रशासन द्वारा सभी बड़े वाहनों के आवागमन पर पूरी तरह से रोक लगाई जाए। वहीं इस रास्ते का जब तक निर्माण कार्य नहीं होता तब तक यहां से रेती भरे ट्रक न गुजरे, इसके लिए प्रशासन ने पाबंदी लगाना जरूरी है। इस तरह की मांग यहां के ग्रामीणों द्वारा की जा रही है।